Hello all of you, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope सब बहुत बढ़िया और स्वस्थ होंगे। तो आप सभी का EMRS JSA और हॉस्टल वार्डन दोनों का एग्ज़ाम हो चुका है और I hope आप सबका एग्ज़ाम बहुत बढ़िया हुआ होगा। ठीक है, कट ऑफ की बात देखो ऑलरेडी हम कर चुके हैं दोनों की, वार्डन की भी और जेएसए की भी। तो जेएसए में देखो मैंने जो आपको स्कोर बताया था वो देखो मिनिमम कट ऑफ है, मतलब कि अगर आपके नंबर इसके आसपास बन रहे हैं तो आपको टाइपिंग सीख लेनी चाहिए। क्योंकि यार देखो है क्या ना, बाई चांस मान लो आपको लगता है कट ऑफ आई जाएगी और आपके नंबर, आपका नाम लिस्ट में आ गया है लेकिन आपने टाइपिंग नहीं सीखी है, तो आपको बहुत रिग्रेट होने वाला है। पर यहाँ पर देखो टाइपिंग में सिर्फ 3 गुना बुलाया गया है, सिर्फ 3 गुना, ठीक है। मतलब कि ये है कि अगर आपका एग्जाम क्वालिफाई हो जाता है तो आपके चांस बहुत ज़्यादा रहेंगे सिलेक्शन के, क्योंकि टाइपिंग 3 गुना बुलाया गया। इसमें से कुछ लोग टाइपिंग स्किप भी करने वाले हैं क्योंकि टाइपिंग आपका हर जगह नहीं होगा। जैसे एग्जाम हुआ था टाइपिंग आपको मुझे लगता है काफ़ी दूर जाना पड़ेगा टाइपिंग देने के लिए, वो तो यार देखो बाद मालूम होगा। केवल 22-23 सौ लोग हैं, ठीक है, तो इनके लिए बहुत ही कम सेंटर बनेंगे, तो काफ़ी लंबा ट्रेवल करना पड़ेगा। तो ठीक है, टाइपिंग सीख लो। और वैसे भी जो भी आपके जो भी एग्जाम आने वाले हैं सबके लिए टाइपिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप एक बार टाइपिंग सीख लोगे, फ्री ऑफ कॉस्ट ऑनलाइन बहुत सारी जगह अवेलेबल है, आप देख सकते हो, तो आप हमेशा टेंशन फ्री रहोगे। तो यहाँ पर देखो जेएसए की जो टाइपिंग होगी ना, उसके बाद सब कुछ आपको बताने वाला हूँ मैं कि टाइपिंग क्या कुछ कैसे रहने वाला है और क्या आप कैसे करना है ऑनलाइन ऑफलाइन एजेंसी। इससे पहले देखो मैंने कभी नहीं बोलिंग, आज बोल दे रहा हूँ कि अगर आप EMRS JSA या कोई भी एग्जाम मतलब EMRS का प्रिपेयर कर रहे हो तो आप सब्सक्राइब कर लो कि यार जो भी छोटी से बड़ी अपडेट होगी मैं आपको शेयर कर दूंगा यहाँ पर, ठीक है। टाइपिंग के देखो अगर बात करें हम तो जो एनवीएस था, एनवीएस का देखो एग्जाम सेम, मतलब सब कुछ सेम था एकदम, ठीक है। तो उसका टाइपिंग वहाँ पर टीसीएस ने करवाया था, ठीक है, उसका टाइपिंग टीसीएस ने करवाया था। लेकिन जहाँ तक मुझे लगता है कि इसका टाइपिंग टीसीएस और एनटीए दोनों में से कोई करवा सकता है, और अधिक चांसेस मुझे थोड़े एनटीए के लग रहे हैं, ठीक है। एनटीए आपकी टाइपिंग करवा सकता है, बाकी दो में से कोई भी करवाए हमें उससे मतलब नहीं है, बाकी ये एक, एक, मतलब सिंपल सी बात है। अगर देखो हम बात करें टाइपिंग कैसा होगा, जिसने कभी भी एग्जाम ऑनलाइन नहीं दिया उसको बता दे रहा हूँ मैं, बाकी जिसने दिया उसे पता होगा। सिंपल आपका ऐसे कंप्यूटर रहेगा, यहाँ पर आपका कीबोर्ड रहेगा, जैसे आप एग्जाम चाहते हो ऑनलाइन देने, ठीक है। स्क्रीन में आधे में आपका कंटेंट लिख के आएगा और आधे में आपको टाइप करना पड़ेगा, ठीक है। इस जो आपका जो ऊपर पैसेज होगा ये अपने आप स्क्रॉल नहीं होगा। आप जैसे मान लो इतना टाइप कर लेते हो एक बार में, उसके बाद आपको माउस से इसे स्क्रॉल करना पड़ेगा, ठीक है। स्क्रॉल करोगे फिर आगे आएगा, फिर आपको टाइप करना है, फिर आप टाइप कर डालोगे, फिर आपको स्क्रॉल करना है, ऐसे आपको टाइप करना है, ठीक है। पहली बात। दूसरी बात, जो आपका यहाँ पर पैसेज आने वाला है उसकी यहाँ पर कोई लिमिट नहीं रहेगी। जैसे एसएससी में क्या होता है, जैसे मान लो सीजीएल में 27 की स्पीड मांगता है, ठीक है, 15 मिनट में, तो जितने नीड होते हैं वर्ड, वो जितने सेंटेंस नीड है, जितने वर्ड नीड है, जितने लाइन नीड है, वो उतना ही देता है पैसेज, वहाँ पर एक्स्ट्रा नहीं रहता है। तो उससे होता क्या है कि बच्चा जैसे मान लो 15 मिनट में है तो वो 12 मिनट में 10 मिनट टाइप कर लिया, उसके बाद आराम से बैठ के चेक करता है कि मेरी कोई लाइनें छुटी है, मेरी कहीं कोई मिस्टेक तो नहीं है, उसे बैठ के सही करता है, या जो कोई बंदा बैठ भी जाता है। लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं होने वाला है, पैसेज की यहाँ पर कोई लिमिट नहीं रहेगी, ठीक है। आपको टाइपिंग आपके देखो 10 मिनट की होने वाली है, 10 मिनट आपको बस टाइप करते रहना है, बस ध्यान आपको रखना है आपकी मिस्टेक का कि आपसे कोई भी मिस्टेक ना हो। जितनी आपकी अच्छी एक्यूरेसी रहेगी आपको उतने अच्छे मौके रहेंगे, ठीक है। टाइपिंग क्वालिफाइंग है आपकी, तो ये मैटर नहीं करता है कि आप यहाँ पर कितने नंबर गेन करते हो, सिर्फ क्वालिफाई करना है आपको।
तो मोटी मोटी बात यह कि पैसेज की कोई लिमिट नहीं रहेगी। ऐसा नहीं कि मतलब आपको आ, मतलब पैसेज आपका टाइप नहीं हो रहा है तो आप देख कर डर गए यार कि मतलब अभी तक टाइप हुआ क्यों नहीं। पैंतीस की स्पीड बोला इंग्लिश में और तीस की बोला हिंदी में, तो अब तक तो तीन सौ पचास वर्ड हो जाना चाहिए थे। बाकी ऐसा कुछ नहीं रहने वाला, ठीक है। ये देखो एक अच्छी चीज़ भी है और गलत चीज़ भी है। बाकी जहाँ तक मेरे हिसाब से ये भी सही है। इससे होता क्या है कि आपकी कोई लाइन छूट गई है तब भी आपके चांस रहते हैं, ठीक है। तो ये देखो ये हो गया कि आपका कैसा कुछ रहने वाला है। ऊपर आपका पैसेज आएगा, नीचे आपको टाइप करना रहेगा। और स्पीड इंग्लिश की आपकी थर्टी फाइव बोली गई है, हिंदी की आपकी थर्टी की स्पीड बोली गई है, ठीक है। इतनी स्पीड देखो जेएसए की पोस्ट के लिए नॉर्मल है और इतनी स्पीड आप आराम से कर सकते हो। थर्टी फाइव मतलब है कि तीन सौ पचास वर्ड आपको हिंदी में सही सही टाइप, सॉरी इंग्लिश आपको सही सही टाइप करने दस मिनट में, और तीन सौ वर्ड आपको हिंदी में सही से टाइप करने हैं, ठीक है। ये हो गया। अगर बात करें हम देखो आगे कि टाइपिंग किस में होगी, हिंदी या इंग्लिश, तो ये देखो आपके ऊपर है। दोनों में टाइप आपको नहीं करना है, आपको सिर्फ हिंदी इंग्लिश में से एक को टाइप करना है जिसमें आप कंफर्टेबल हो, जिसमें आपको टाइपिंग आती हो। आई होप आई होप आप में से मैक्सिमम लोग को इंग्लिश टाइपिंग आती होगी। बाकी जिसको टाइपिंग कुछ भी नहीं आती है उसके लिए इंग्लिश टाइपिंग ही ईजी रहने वाली, ठीक है। हिंदी टाइपिंग थोड़ी सी उतनी आसान नहीं है। बाकी अगर आप एक से दो महीने टाइम दोगे तो हिंदी ईजिली सीख जाओगे आप तीस की स्पीड के लिए। लेकिन मेरे हिसाब से इंग्लिश ठीक रहेगी, क्योंकि इंग्लिश क्या होता है आपको हर जगह काम देगी, ठीक है। तो इंग्लिश आपकी टाइपिंग सही रहेगी, आप इंग्लिश सीख सकते हो चाहो तो। बाकी दोनों आप जो चाहो कर सकते हो। फॉर्म भरते समय आपसे कोई भी कुछ भी नहीं पूछा गया कि आपको टाइपिंग किस में करनी, हिंदी या इंग्लिश में। वहाँ पर सिर्फ बोला गया है कि आप आ, आप टाइपिंग कर लेते हो नहीं, इंग्लिश में पैंतीस या हिंदी में तीस, तो वहाँ पर सब आई थिंक सबने यस किया होगा, ठीक है। और जहाँ तक मुझे लगता है कि अभी आपका जब रिजल्ट आ जाएगा तो रिजल्ट के बाद टाइपिंग से जस्ट पहले आपका एक बार फिर से विंडो ओपन होगा और वहाँ पे आपको अपनी टाइपिंग का फॉर्म फिल करना होगा। टाइपिंग का फॉर्म मतलब है कि आपको टाइपिंग इंग्लिश करनी है या हिंदी करनी, ठीक है। आपको टाइपिंग सिर्फ एक में करनी, दोनों टाइपिंग नहीं करनी है। तो वहाँ पर आप फिल कर दोगे कि मुझे टाइपिंग इंग्लिश में या हिंदी में करनी है, तो वैसे आपका एग्जाम शेड्यूल होगा और वैसे आपको टाइपिंग के लिए बुलाया जाएगा। बाकी अगर ऐसा नहीं होता है तो जो भी होगा आपको इन्फॉर्म कर दिया जाएगा, ठीक है। लेकिन आपको टाइपिंग सिर्फ एक में ही करनी है, दोनों में नहीं करनी है। इसकी स्पीड पैंतीस है और हिंदी की स्पीड आपकी तीस है। स्पीड देखो मैंने बता दिया है, ठीक है। हिंदी टाइपिंग के फंड की बात करते हैं अगर, तो जहाँ तक मुझे लगता है मंगल रहने वाला है आपका फंड, ठीक है। कि क्या है ना कि इलाहाबाद हाई कोर्ट का जो एग्जाम था उसमें भी मंगल था, और जो भी जितने एग्जाम सेंट्रल वाले इस टाइम होने सभी में मंगल फॉन्ट ले रहा है। तो जहाँ तक है मंगल ही आपका टाइपिंग रहने वाला है हिंदी का, जो भी हिंदी में सीख रहा है तो आप मंगल सीख सकते हो। बाकी देखो हिंदी में रिस्क यार, मंगल जगह साला कुर्ती देव बोल दे तो थोड़ा सा आपको इशू हो सकता है, ठीक है। तो आप देखो पहली बात तो यार क्लियर बताना चाहिए कि मतलब आप हिंदी में कौन सा ले रहे हो, आप मंगल हो या कुर्ती देव लोगे, ठीक है। क्योंकि देखो दोनों होता है, तो जो लोग हिंदी में सीख रहे हैं मंगल आप सीख रहे हो सही है, बाकी कुर्ती देव सीख रहे हो तब भी ठीक है यार, लेकिन इंग्लिश आपके लिए सेफ रहेगा। और एरर कितना अलाउड रहेगा देखो बता दूं मैं। देखो पहली बात तो आपका जो नोटिफिकेशन है वहाँ पर कुछ भी मेंशन नहीं है, आपको दिखा दे रहा हूँ मैं। वहाँ पर देखो पहला ये मेंशन है आपके नोटिफिकेशन में कि आपके पास मिनिमम स्पीड 35 की होनी चाहिए इंग्लिश में और 30 की होनी चाहिए हिंदी में, ठीक है। मिनिमम देखो इतना बोल रखा है। और एक और आपकी जगह बोल रखा है कि आपकी जो टाइपिंग देखो स्टेज टू में आपका टाइपिंग होगा 50 नंबर का होगा, जिसमें से आपका 20 नंबर क्वालिफाइंग के लिए होगा, ठीक है। टाइपिंग आप क्वालिफाइंग नेचर में होगी, ठीक है। और आपका जो मेरिट है वो आपके ये एग्जाम के बेस पे बनेगी और 50 में से आपको 20 नंबर गेन करना होगा। इसके अलावा कहीं भी कुछ भी मेंशन नहीं है आपके नोटिफिकेशन में। लेकिन मैं बता दूं ये कोई नई बात नहीं है। ईपीएफओ का एग्जाम, ईपीएफओ का नोटिफिकेशन आया था, उसमें भी कुछ मेंशन नहीं था टाइपिंग कैसे होगा। केवीएस जो एलडीसी का आया था उसमें भी कुछ मेंशन नहीं था। इलाहाबाद हाई कोर्ट का जो आया था उसमें कुछ मेंशन नहीं था। तो ये लोग कभी मेंशन नहीं करते हैं, ठीक है। ये आप खुद से समझना पड़ेगा क्या कुछ कैसे रहने वाला है। तो एरर देखो बता दूं मैं, मैक्स टू मैक्स अनरिजर्व के लिए फाइव परसेंट एरर अलाउड रहेगा जहां तक मुझे लगता है, ठीक है। इससे अधिक एरर अलाउड नहीं रहने वाला है। लेकिन टाइपिंग आपकी ईजी होगी। ईजी क्यों होगी? क्योंकि यार आपका टाइपिंग अगर आसान नहीं होती तो इतने कम लोग को नहीं बुलाया जाता, ठीक है। इतने कम लोग को बुलाने का मतलब है कि टाइपिंग या तो ईजी रखी जाएगी, और अगर टाइपिंग ईजी नहीं रखी जाएगी तो विश्वास करो जो बंदा कट ऑफ क्वालिफाई कर लेगा वो फाइनल सिलेक्शन भी ले लेगा। लेकिन टाइपिंग जहाँ तक मुझे लगता है ईजी रहेगी और हर बंदा कर सकता है, ऐसी टाइपिंग रहने वाली है, ठीक है। एरर जहाँ तक मैक्स टू मैक्स फाइव परसेंट अलाउड रहेगा, लेकिन आपको ट्राई करना है कि आपको दो से तीन परसेंट ही एरर करने हैं, ठीक है। इससे अधिक आपको एरर नहीं करने हैं। घर में अगर आपकी स्पीड चालीस से पैंतालीस आ जाती है तो आप बड़े आराम से एग्जाम में कर लोगे। देखो एग्जाम में क्या होता है ना, कभी-कभी जैसे आपके घर में कीबोर्ड रहता है ना वैसा कीबोर्ड नहीं रहता है। कभी-कभी कीबोर्ड आपको बहुत अच्छा मिल सकता है, लेकिन कभी-कभी कीबोर्ड आपको थोड़ी सी अच्छी कंडीशन में नहीं भी मिल सकता है। अब ज़रूरी नहीं कि अगर आपका कीबोर्ड अच्छा नहीं है, आपकी थोड़ी सी कीज़ थोड़ी सी हार्ड प्रेस हो रही हैं, तो वो कीबोर्ड आपका चेंज ही कर देंगे। चेंज कर भी सकते हैं, नहीं भी कर सकते हैं, वो देखो डिपेंड करता है सेंटर पे। तो आपको हर एस्पेक्ट के लिए तैयार रहना चाहिए। तो इसीलिए कह रहा हूँ कि चालीस से पैंतालीस का अगर आप घर में स्पीड गेन कर लेते हो तो आप इजीली वहाँ पे टाइपिंग कर लोगे, ठीक है। बैक स्पेस आपका फुल अलाउड रहेगा। बैक स्पेस लिए काफ़ी लोग का डाउट था, बैक स्पेस फुल अलाउड रहेगा। कोई भी वर्ड आपका हाईलाइट नहीं रहेगा। काफ़ी लोग सोचे कि वर्ड आपका हाईलाइट रहेगा, अगर ऐसा होता है तो हर बंदा टाइपिंग कर लेगा यार। पैंतीस का फिर चालीस भी टाइपिंग आप कर सकते हो अगर वर्ड आपका हाईलाइट आ जाए तो। वर्ड आपका हाईलाइट नहीं रहने वाला है, ठीक है। बैक स्पेस आपका अलाउड रहेगा। इसके अलावा जहाँ तक है मैक्स टू मैक्स फाइव परसेंट एरर, बाकी आपकी कोई लिमिट नहीं पैसेज की, तो आपको बस टाइप करते रहना है, ठीक है। बाकी देखो बीस नंबर बोल रखा है क्वालिफाइंग, तो इसका मतलब ये भी नहीं कि बहुत ज़्यादा आसान है, बीस नंबर तो कोई भी ला लेगा। अगर इन्होंने ऐसा बोल रखा है तो इसके पीछे भी कुछ रीज़न होगा, ठीक है। बीस नंबर लाना भी इतना आसान नहीं होगा मेरे हिसाब से। बीस नंबर मतलब इसका मतलब देखो कुछ लोग ये नहीं कहना कि मतलब पैंतीस की स्पीड बोला है तो जो बंदा तीन सौ पचास वर्ड सही से टाइप कर देगा हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी के साथ, उसे पूरे पचास मिलेंगे, और जो जैसे एरर करता जाएगा उसे वैसे कम नंबर मिलेंगे। लेकिन देखो सीन ऐसा कुछ नहीं होने वाला है, इन्होंने कोई क्लैरिटी नहीं दे रखी है, तो ये आप ध्यान में मत रखो कि ऐसा कुछ यहाँ पर लिखा भी है। आप सिर्फ इतना करना है कि आपको अपनी error max to max three percent तक रखनी है, इससे ऊपर आपको एरर नहीं करना है घर में आप प्रैक्टिस करते हो तो। अगर अभी आप सीख रहे हो तो कोई दिक्कत नहीं है, अगर आपके पास ऑलरेडी स्पीड अच्छी है तो आप मैक्स टू मैक्स टू से थ्री परसेंट एरर करने का प्रयास करो, इससे ज़्यादा आप एरर मत करो। भले ही आपकी स्पीड थोड़ी कम है पैंतीस, आपकी स्पीड चालीस की जगह पैंतीस ही आए, छत्तीस ही आए, अड़तीस ही आए, लेकिन आपको एरर कम से कम रखने का प्रयास करना है, ठीक है। तो ये रहे देखो आपके सारे डाउट्स। इसके अलावा आई थिंक आपके कोई भी डाउट नहीं बचे होंगे। अगर आपके कोई भी डाउट बचते हैं तो आप comment कर सकते हो, मैं आपको रिप्लाई कर दूंगा, ठीक है। तो मोटा मोटा जो आपकी इन्फॉर्मेशन थी वो पहली इन्फॉर्मेशन ये थी कि आपका जो हिंदी इंग्लिश में से आपको सिर्फ एक करना है, ठीक है। इसके लिए एग्जाम के पहले आपका कोई विंडो ओपन होगा, वहाँ पर आपको फिल करना है, जो लोग क्वालिफाई रहेंगे, ठीक है, कि आपको टाइपिंग हिंदी देनी है इंग्लिश देनी है आपको। उसके बाद आपका बैक स्पेस फुल अलाउड रहेगा, ठीक है। एग्जाम आपका N T A T C S दो में से एक करवाया करवाएगा और एरर आपका max to max five percent allowed रहेगा, इससे अधिक आपको एरर अलाउड नहीं रहेगा, ठीक है। टाइपिंग आपकी ईजी रहने वाली, तो इसका आपको बहुत हेडेक नहीं लेना है, लेकिन आपको इसको हल्के में भी नहीं लेना है। इसके अलावा कोई भी डाउट आपका नहीं बचा होगा, अगर बचता है तो आप comment कर देना, मैं आपका रिप्लाई कर दूंगा, ठीक है। नोटिफिकेशन में कोई भी क्लैरिटी नहीं है और उसको आप ध्यान न दो तभी अच्छा है। अगर आप उसको ध्यान दोगे तो कहीं ना कहीं आप खुद कंफ्यूज हो जाओगे और आप टाइपिंग के लिए थोड़ा सा रिलैक्स हो जाओगे। रिलैक्स आपको नहीं होना, डेली आपको दो घंटे टाइपिंग करते रहना है, ठीक है। अगर कोई बंदा अभी से डेली दो घंटे टाइपिंग ले देगा तो बड़े आराम से आप डेढ़ महीने में टाइपिंग सीख सकते हो, डेढ़ महीने या एक महीने में भी सीख सकते हो, वो आपके ऊपर है, ठीक है। तो आई होप आपके मैंने सारे डाउट्स क्लियर कर दिए। अगर कोई डाउट बचा है तो आप comment कर देना, मैं रिप्लाई कर दूंगा, ठीक है।